हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम थ्योरम नंबर टू को डिस्कस करेंगे ओके हमने थ्योरम नंबर वन बताया था, ठीक है? जो कि क्या था? अगर किसी मीन में, ठीक है एन ऑब्जर्वेशन के लिए, ध्यान से देख लेना। है ना ये if x bar is arithmetic mean of n observation x one x two x three dot dot x n ठीक है? तो हमको प्रूव करना था कि एक्स माइनस एक्स बार मतलब एक्स का मीन और प्लस का एक्स टू माइनस एक्स का मीन टोटल संख्याओं का मीन ठीक है? प्लस का x three minus x bar plus का dot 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 x n minus x bar equal to क्या होना चाहिए? ज़ीरो ठीक है? यही चीज़ हमको प्रूव करना था कब? जब x one x two x three dot dot n observation हो और उसका मीन क्या होना चाहिए? एक्स बार तो हम पहले स्टार्टिंग में पढ़े थे तो वही क्या जानते हैं कि x bar equal to x one plus x two plus x three plus dot dot x n upon n होता है। ये होता है मीन और ये सब का जो अपॉन क्या होता है? नंबर ऑफ़ ऑब्जर्वेशन तो यहाँ से हम एन का मल्टीप्लाई इधर कर देते हैं तो एन इंटू एक्स बार हो जाएगा equal to x one x two x three ये सब क्या हो जाएगा? एक हो जाएगा ओके अब हमने क्या किया है कि यहाँ पे ध्यान से देखना है कि दोनों तरफ़ हमने क्या किया है, इधर ध्यान से देखो, माइनस का एन एक्स बार इधर ऐड किया है और इधर भी हमने क्या है, माइनस एन एक्स बार की जगह पे ध्यान से देखना, minus x minus x minus x, ये कितनी टाइम्स है, एन टाइम्स है, तो इसलिए हमने इसको माइनस एन एक्स लिखा है, ठीक है। तो यही माइनस हमने जितने टर्म है, यानी कि एक्स वन में से हमने एक्स बार घटाया है एगो, फिर एक्स टू में से एक्स बार घटाया था, फिर एक्स थ्री में से, फिर इस तरह से एक्स फोर में से और डॉट डॉट क्या है लास्ट एक्स एन में से हमने घटाया था, ठीक है। तो एक बार, दो बार, तीन बार, कितनी बार है, एन टाइम है, तो इसीलिए माइनस का एन एक्स हो गया और ये हो जाएगा x one plus x two plus x three plus dot dot x n हो गया यहाँ पे। अब हमने क्या किया है कि <clears throat> इसकी जगह पे ये वाला x one x two x three है, इसके जगह पे हमने वन इक्वेशन से इसकी जगह पे कितना लिखा एन एक्स बार, ठीक है। तो ए चीज इसकी जगह पे एन एक्स हो गया, ये है ना एन एक्स माइनस का ए वाला एन एक्स, दोनों कट जाएगा तो क्या हो जाएगा ज़ीरो। तो इस तरह से हम सॉल्व करें, यानी कि किसी भी ऑब्जर्वेशन का अगर मीन हो एक्स बार है, ठीक है, एन ऑब्जर्वेशन का, तो उसमें से क्या कर सकते हैं, अगर सभी ऑब्जर्वेशन में से अलग अलग मीन को घटाते हैं, यानी कि प्रत्येक ऑब्जर्वेशन में मीन को अगर घटाया जाता है, ठीक है, तो उसको जोड़ने के बाद सबका योग क्या आएगा, ज़ीरो आएगा, ठीक है। ये हमारा फर्स्ट थ्योरम था। अब सेकेंड थ्योरम हमारा है, ठीक है, ये ध्यान से देख लो।
कह रहे कि the mean of n observation X one X two X three dot dot X n is X bar, ठीक है। ये तो हमेशा एक्स बार मीन होता है, ठीक है सबका। अब कह रहे if each observation is increase by P, यानी कि जब प्रत्येक ऑब्जर्वेशन में, यानी कि एक्स वन में भी, एक्स टू में भी, एक्स थ्री में भी, डॉट डॉट एक्स एन में भी अगर पी को इंक्रीज करते हैं, यानी कि पी को बढ़ा देते हैं, ठीक है, यानी कि X one plus P, X two plus P, X three plus P, dot dot क्या हो जाएगा एक्स एन प्लस पी, ठीक है। तो कह रहे हैं कि the mean of new observation is X bar plus का पी होगा, यानी कि जब नया मीन अगर निकालेंगे, अगर इस पहला ध्यान से सुनना, X one X two X three और एक्स एन का अगर मीन एक्स बार हो, ठीक है, और इसमें प्रत्येक में हमको क्या करना है, अगर पी को इंक्रीज करना है, यानी कि पी को अगर ऐड कर देते हैं तो जो पी को जोड़ने के बाद जो नया मीन होगा वो कितना होगा, एक्स बार, यानी कि पहले वाला मीन और उसमें जो पी है उसको अगर ऐड कर देते हैं तो वहीं उसका न्यू वाला मीन हो जाएगा, ओके। तो यहाँ पे इसका हम प्रूफ करना है, यानी कि हमको ये चीज़ प्रूव करना है कि अगर न्यू मीन होगा तो कितना होगा, एक्स बार प्लस पी होगा, ठीक है। तो प्रूफ में ध्यान से देखते हैं कि एक्स बार यानी कि एक्स का मीन, टोटल संख्याओं का मीन था X bar equal to X one plus X two plus X three plus dot dot X n upon n लिख सकते हैं, और एन का ट्रांसफर इधर कर दो तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा इधर, तो ये हो जाएगा X one plus X two plus X three plus dot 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 X n equal to n X bar लिख सकते हैं। इसको हमने मान लिया इक्वेशन नंबर एक, ओके। अब कह रहे हैं कि when each observation increase by P, यानी कि फर्स्ट इन है हमारा कंडीशन क्या है कि अगर प्रत्येक ऑब्जर्वेशन में एक्स पी बढ़ा देते हैं, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, अगर इंक्रीज करेंगे तो पहला हो जाएगा एक्स वन प्लस पी, फिर comma X two plus P plus X three comma X three plus P plus का डॉट डॉट कितना हो जाएगा एक्स एन प्लस पी लिख सकते हैं। तो अब इसका हमको अगर मीन निकालना है, ये वाला जो है, ठीक है, एक ये one term second third dot dot क्या है एन टर्म है, ठीक है, एन टर्म हो गया। तो यहाँ पे हमको इसका मीन निकालना है, तो न्यू मीन कितना हो जाएगा, यानी कि सबको जोड़ेंगे तो ये भी कितना है एनी टाइम है ना, one two three four five, ये कौन सा एन टर्म हो गया, ठीक है। तो फर्स्ट वाला यानी कि X one plus P plus X two plus P plus X three plus P plus dot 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 X n plus P, ठीक है, अपॉन कितना हो जाएगा, टोटल नंबर कितना है, वही ऑब्जर्वेशन एन है, तो हमने एन लिख दिया यहाँ पे, ठीक है। अब ध्यान से देखो एक्स वन यहाँ पे, एक्स टू यहाँ पे, ब्रैकेट तोड़ दो, ठीक है, ब्रैकेट सेम है, जोड़ा है तो कोई दिक्कत नहीं, वैसी का वैसी रह जाएगा। तो X one X two X three dot dot क्या है एक्स एन है, तो इसको हम एक साथ लिख सकते हैं X one plus X two plus X three plus का डॉट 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 प्लस का एक्स एन, ओके। अब ध्यान से देखो, एगो पी यहाँ पे है, एगो पी यहाँ पे है, एक पी यहाँ पे है, डॉट डॉट कितनी है, एन पी होगा ना, यहाँ पे ध्यान से एक पी, दो गो, तीन गो, चार गो, तो लास्ट वाला कितना यहाँ पे एन है तो ये भी एन पी हो जाएगा, यानी कि टोटल जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा एन पी लिख सकते हैं। तो ये हमने लिख दिया एन पी, क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ कितना है एन नंबर है, ठीक है, तो इसलिए क्या हो जाएगा एन पी हो जाएगा। अब यहाँ पे ध्यान से देखो, इसकी जगह पे यहाँ से यहाँ तक X one plus X two plus X three plus dot dot X N के जगह पे अगर इक्वेशन नंबर वन से देखा जाए, यही नहीं, तो इसकी जगह पे एन एक्स बार लिख सकते हैं इसकी जगह पे, ठीक है। तो वही चीज़ हमने लिख दिया एन एक्स बार लिखा फ्रॉम फर्स्ट, और ये प्लस का एन पी हो गया अपॉन ए हो गया एन नीचे, ओके। अब यहाँ पे देखो इसमें भी एन है, इसमें भी एन है, तो दोनों में से एन कॉमन कर लेते हैं, तो यहाँ बचेगा एक्स बार प्लस का पी, और यहाँ से एन और एन क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से क्या हो जाएगा एक्स बार प्लस का क्या बचेगा पी, तो यही हमारा क्या हो जाएगा न्यू मीन हो जाएगा, ओके। यानी कि न्यू मीन कितना होगा, अगर एक्स बार सभी में जो, यानी कि एक्स पी सभी में अगर जोड़ देते हैं जितने ऑब्जर्वेशन है उसमें से अगर पी इंक्रीज कर देते हैं तो जो न्यू मीन निकलेगा वो कितना निकलेगा, बस मीन निकाल कर उसमें जो पी ऐड होगा यानी कि वही इसमें क्या करना है जोड़ देना है, ओके। एक बार फिर से ध्यान से सुन लो, यही हमको प्रूव करना था, ठीक है, कि कोई एन ऑब्जर्वेशन है, ठीक है, इसका एग्जांपल भी बनवाएंगे तो एकदम क्लियर समझ में आ जाएगा, ठीक है। कह रहे कि the mean of N observation X one X two X three dot dot X N है, ठीक है, एक्स बार है, और कह रहे कि if each observation is increase by P, यानी कि प्रत्येक ऑब्जर्वेशन को पी इंक्रीज कर देते हैं, मतलब पी जोड़ देते हैं सब में, ठीक है, तो जो न्यू मीन होगा वो कितना होगा एक्स बार प्लस पी होगा, ठीक है। तो हमको पता था पहले से एक्स बार मीन बराबर इतना होता है एन ऑब्जर्वेशन का, तो यहाँ से इसका मल्टीप्लाई कर दो, ये हो गया समीकरण नंबर एक। जब पी इंक्रीज किया सब में तो X one plus P, X two plus P, X three सबको लिख दिया, तो जो पी इंक्रीज करने के बाद जो नया मीन बना तो कितना ये बनेगा, सभी टर्म को जोड़ को, आ कितने टाइम है एन टाइम है, इसलिए एन से डिवाइड कर दिए। यहाँ से X one X two X three dot dot X N को एक साथ लिखेंगे, और पी पी कितनी टाइम है एन टाइम है, इसलिए इसको एन पी लिख दिए। और यहाँ से X one X two plus dot dot X N की जगह फ्रॉम फर्स्ट से एन एक्स बार लिख दिया यहाँ पे, और एन पी ऐसी रह गया बटा में। अब यहाँ से एन एन कॉमन कर लिया तो एक्स बार प्लस पी हो गया, एन से एन कट गया, ये हमारा हो जाएगा प्रूव, यानी कि हमारा न्यू मीन होगा वो इतना हो जाएगा, ओके। ध्यान से देख लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना। अभी एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं इस पर, ओके। यहाँ पे ध्यान से देखते हैं, जो थ्योरम नंबर टू था, जो थ्योरम नंबर वन है, ठीक है, वो प्रूविंग के लिए आता है, उसे एग्जाम्पल तौर पे आते नहीं है, ठीक है। लेकिन ये जो थ्योरम नंबर टू है, थ्री है, फोर है, इस पे एग्जाम्पल्स पूछे जाते हैं, ठीक है, और ये कंपटीशन में भी कई बार पूछा जाता है, ठीक है।
शॉर्ट में बनाने के लिए ध्यान से देखना, इतने प्रोसेस है, इतना बड़ा क्वेश्चन सॉल्व किए हैं और एक लाइन में आंसर निकल जाएगा, ठीक है। तो दोनों प्रोसीजर आना चाहिए। अगर दो नंबर का आता है, तीन नंबर का आता है तो इस तरह से करेंगे। अगर सिंपल अगर एक नंबर का क्वेश्चन पूछता है तो डायरेक्ट हम आंसर का टच करेंगे, ओके। तो यहाँ पे ध्यान से देखते हैं, कह रहे कि the mean of sixteen numbers is eight, यानी कि सोलह संख्याओं का जो मीन कितना है, आठ है, ठीक है। अब कह रहे कि if two is added to every numbers, यानी कि दो है वो सभी संख्याओं में ऐड की जाती है, तो what will be new mean, तो ये न्यू मीन क्या होगा, ओके। तो यहाँ पे ध्यान से देखो, हमारा सोलह संख्याओं का मीन कितना दिया है, आठ दिया है। तो हम पहले एज्यूम मान लेते हैं कि चलो ध्यान से देखना, सोल्यूशन करते हैं। मान लेते हैं कि सोलह नंबर यानी sixteen number are X one X two X three dot dot कितने हैं, एक्स सिक्सटीन तक है, सोलह का इसलिए सोलह तक मान लेते हैं, ओके। तो अब इसका मीन निकालते हैं, तो मीन कितना होगा, सबको जोड़ के सोलह से भाग दे देंगे क्योंकि सोलह ही है। तो मीन इक्वल टू लिखते हैं X one plus X two plus X three plus dot dot कितना है, एक्स सोलह, सोलह तक है। अपॉन कितना हो गया, टोटल संख्या कितना है, सोलह ही है, तो सोलह से डिवाइड कर देते हैं। अब मीन कितना दिया है, दिया आठ दिया है ना, आप आठ लिखते हैं और इधर का सेम सेम। अब इधर सिक्सटीन से इधर एट में मल्टीप्लाई कर दो, तिरछा तिरछे गुणा कर दो, तो सोलह में आठ से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो गया, सोलह आठ अट्ठाईस से एक सौ अट्ठाईस होता है। और इधर क्या बचेगा, X one plus X two plus X three plus dot dot क्या हो गया, एक्स सिक्सटीन, यानी कि X one plus X two plus X three plus dot dot X sixteen equal to कितना होगा, वन ट्वेंटी एट। अब अगले लाइन में ध्यान से कह रहे if two is added to every number, यानी कि प्रत्येक नंबर में दो ऐड कर देते हैं तो नया मीन क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पे when two is added to every number, तो यानी कि दो हम क्या करते हैं सभी संख्या में जोड़ते हैं, तो वो कितना हो जाए, देखो X one plus two, X two plus two, X three plus two, यही तो निकलेगा, X two X four plus two dot dot कितना हो जाएगा, एक्स सिक्सटीन प्लस टू, क्योंकि कितना टोटल है सोलह, तो इसलिए दो दो ऐड करते जाओ। ये हमारा क्या हो गया, न्यू नंबर बन गई, समझ में आ गया। जब दो ऐड करेंगे तो ये कौन सा बन गया, न्यू नंबर कितनी है, सिक्सटीन हो गया। अब हम न्यू मीन निकालते हैं जो हमको चाहिए, तो न्यू मीन निकालते हैं तो कितना ये ना रखेंगे, X one plus two plus X two plus two plus X three plus फिर इसको रख सकते हैं प्लस का डॉट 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 कितना एक्स सिक्सटीन प्लस टू हो गया। अपॉन टोटल कितना है, सोलह ही तो संख्या है ना, लिख दिए सोलह, ओके। अब यहाँ पे देखो X one plus X two plus X three plus dot dot कितना हो गया सिक्सटीन तक, तो हमने इसको अलग लिख लिया प्लस करके, सब प्लस में प्लस ध्यान से देखो दो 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 कितनी बार होगा, सोलह बार होगा, तो सोलह दूनी की कितना हो जाएगा बत्तीस, जितनी बार रहेगा यहाँ पे अगर पचास को रहेगा तो पचास दूनी के सौ कर देते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे सौ, दो सौ रहता तो चार सौ हो जाता है, ठीक है। तो जितना यहाँ पे रहेगा, ठीक है, संख्या सोलह है तो जितना यहाँ पे कांस्टेंट रहेगा उससे मल्टीप्लाई करके यहाँ पे रख देंगे, ठीक है।
तो ये हो गया दो दो दो, तो कितनी बार है? सिक्सटीन टाइम्स, तो इसलिए सोलह दूनी क्या बत्तीस, ओके अपॉन कितना हो गया सोलह। अब ध्यान से देखो यहाँ पे हमारा X one plus X two plus X three है ना, इसके जगह पे समीकरण एक से एक सौ अट्ठाईस यूज कर सकते हैं इसी की जगह पे। तो हमने लिख दिया X one plus X two plus dot dot X three sixteen की जगह पे वन ट्वेंटी एट है प्लस का thirty two, okay upon sixteen. तो दोनों को ऐड कर लो तो आठ दो दस का शून्य हो गया, ठीक है, तीन दो पाँच और एक हासिल छः और एक कितना हो जाए वन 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 रह गया, ठीक है। अपन डिवाइड कर दो सिक्सटीन से तो कितना टेन टाइम पर कट जाएगा, ओके, यानी कि न्यू मीन कितना हो जाएगा टेन हो गया, ठीक है। ये तो हमारा था पूरा प्रोसीजर भाई ये, ठीक है। ठीक है, अगर एक नंबर का है तो क्या करेंगे, अब हमारा क्वेश्चन इसमें से एक नंबर का ही रहेगा और ऑप्शन में रहेगा तो क्या करेंगे, तो अभी हमने पढ़ा था क्या कि जब एक यहाँ पे अगर पी इंक्रीज कर देते हैं, यही था ना, और नंबर क्या था एन था यहाँ पे, अगर एन नंबर है और उसमें अगर पी इंक्रीज कर देते हैं प्रत्येक में, ठीक है, तो न्यू मीन कितना होता था, न्यू मीन जो फॉर्मूला आया था वो आया था एक्स बार प्लस पी, यह था ना न्यू मीन क्या, ठीक है, जो यहाँ पे हमने ऐड किया था पी, ठीक है। तो अब हमारा जो मीन कितना था स्टार्टिंग में, मीन देखो सोलह का मीन कितना दिया हुआ आठ, ऐड कितना करना है दो इंक्रीज करना है, तो यहाँ पे रख दो दो, तो आठ दो कितना हो गया दस, देखो आंसर आ गया कि नहीं, ठीक है। तो अगर एक नंबर का रहेगा तो डिट्टो ऐसे मारेंगे, अगर दो नंबर का रहेगा तो ऐसे करेंगे, ओके। एक बार पूरा स्क्रीनशॉट ले लेना, अच्छे से समझ लेना, ठीक है। थ्योरम नंबर तीन को ध्यान से देखते हैं, ठीक है। कह रहा कि the mean of n observation X one X two X three dot dot X n is X bar, यानी कि फिर से वही एन ऑब्जर्वेशन का मीन दिया एक्स बार। कह रहे कि if each observation is decreased by P, उसमें इंक्रीज कर रहा था यानी कि बढ़ रहा था, इसमें क्या हो रहा है डिक्रीज कर रहा है, ठीक है। तो कह रहे कि the new mean of the new observation is X bar minus P, तो इसका न्यू मीन कितना होगा, वो होगा एक्स बार माइनस पी, यानी कि जितना वहाँ पे डिक्रीज करेगा उतना उस मीन में से क्या करेंगे घटा देंगे। वहाँ पे भी क्या है ना इंक्रीज हो रहा था तो वहाँ पे ऐड कर दिए थे एक्स बार प्लस पी था, यहाँ पे क्या हो गया जब इंक्रीज डिक्रीज कर रहा था एक्स बार माइनस पी हो गया, ओके। सेम प्रोसीजर ऐसे ही एक्स बार बराबर हम जानते थे इतना करेंगे, ये हमारा प्रूफ है, सोल्यूशन नहीं है।
प्रूफ, ठीक है। तो एक्स बार इक्वल टू हम जानते हैं X one plus X two dot dot X three X N upon N हो गया। एन का मल्टीप्लाई इधर करेंगे तो निकल के आ जाएगा वही पुराना काम, X one plus X two plus X three plus dot dot X N equal to N X bar, ठीक है। इसको मानेंगे इक्वेशन नंबर वन। अब क्या कर रहा है, जब पी डिक्रीज हो रहा है प्रत्येक टर्म में तो एक्स वन माइनस पी घट ही रहा है ना, X two minus P, X three minus P dot dot X N minus P, ठीक है। तो अब न्यू मीन क्या होगा, इन सबको जोड़ के कितना एनी टाइम है तो एन से डिवाइड कर देंगे तो X one minus P plus का X two minus P plus का x three minus P plus का डॉट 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 प्लस का एक्स एन माइनस पी हो गया। अब यहाँ पे हो गया हमारा, ध्यान से देखो एक्स वन एक्स टू ये सब क्या है प्लस में है, एक्स थ्री देखो ये भी प्लस में है, ये भी प्लस में है, लेकिन यहाँ पे माइनस पी है, ये भी माइनस पी है, माइनस पी, तो कितनी बार है हमने X one plus X two plus X three X ten X N तक इधर अलग कर लिया है, प्लस में है। माइनस का ध्यान से देखो ए भी माइनस है, ए भी माइनस है, ए भी माइनस, सब माइनस में पी है, तो हमने माइनस कॉमन कर लिया, तब सब पी किसमें हो जाएगा प्लस में, एक बार दो बार तीन बार डॉट डॉट कितनी बार है एन टाइम है, तो यहाँ पे P plus P plus P कितनी बार हो गया यहाँ पे एन टाइम्स, ठीक है। तो यहाँ पे इसके जगह पे हमने इक्वेशन वन से एन एक्स बार लिख लिया माइनस का ये वाला, और एक गो दो गो तीन गो चार गो डॉट डॉट कितना एन बार है, तो इसलिए एन इंटू पी कर दिया, एन एन कॉमन कर लो, फिर से एन एन कटा दो, तो ये क्या हुआ X bar minus P, same question X bar minus T, ठीक है, जैसे उसमें था उसी इसमें ही, ठीक है। वो पॉजिटिव के लिए था यानी कि प्लस के लिए था, ये किसके लिए है माइनस के लिए है, तो माइनस में रहेगा, ओके। उसमें किसी को डाउट नहीं होना चाहिए, देख लेना एक बार। एग्जाम्पल के तौर पर देखते हैं, कह रहे कि the mean of eight numbers is twenty five, यानी कि आठ संख्याओं का मीन कितना है पच्चीस है। तो कह रहे कि if five is subtracted from each number, यानी कि पाँच घटा लिया गया यानी कि डिक्रीज कर दिया गया है, ठीक है, प्रत्येक से, तो what will be the new mean, ठीक है। तो नया मीन क्या होगा, तो देख लो यहाँ पे पुराना मीन कितना है पच्चीस, आठ संख्याओं का मीन कितना है पच्चीस है ना, तो पच्चीस, तो न्यू मीन हो गया तुम्हारा, न्यू मीन इक्वल टू कितना हो जाएगा, ध्यान से देखो एक्स बार माइनस पी है ना, है तो ये हो गया एक्स बार मतलब पच्चीस और माइनस का पी, पी कितना है पाँच, तो पच्चीस माइनस के पी कितना हो गया बीस, ठीक है। तो एक ही लाइन में निकाल सकते हो, नहीं तो अगर प्रोसीजर लगा के निकालो तो आठ संख्या मान लेना कि X one X two X कितना एक्स एन तक एक्स एट तक है, ठीक है, और एक्स एट तक के करके अपना सॉल्व कर लेना, तो उस तरह भी कर सकते हो, इस तरह शॉर्ट में भी कर सकते हो, जो आपकी इच्छा हो उसे कर सकते हो, ओके। आज के लिए इतना ही। किसी को अगर होमवर्क में डाउट हो तो बता देना, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, अच्छे से सॉल्व करते जाओ, ठीक है, क्योंकि जब क्लास चालू होगा तो हम इस समय टेस्ट लेंगे और पूछेंगे तुम लोगों से फार्मूला, ठीक है, तो मार खाओगे ज़्यादा, तो इसलिए क्या हो जाएगा, पढ़ो ध्यान से, ओके बाय।